नमस्कार दोस्तों, crime tak आप देख रहे हैं। आज बात करते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड की। मुझे याद है शुरुआत में जब चंदा दिया जाता था तो कई जो बिजनेसमैन थे बड़े-बड़े वो पार्टीज़ को चंदा देते थे, कई कैश देते थे। कई बार ये कहा गया कि कोई कंपनी जो है दो नंबर का पैसा अपना यहाँ रिडीम कर रही है और कोई हिसाब किताब पार्टी अपने हिसाब से रखती थी जो बड़े-बड़े चंदा देने वाले होते थे। लेकिन उसके बाद एक व्यवस्था चालू हुई। व्यवस्था ये चालू हुई जिसको कहा गया इलेक्टोरल बॉन्ड। ये व्यवस्था ये थी कि भैया जो कंपनी जिसको दे रही है अब उसका पूरा हिसाब किताब होगा और ये एक बॉन्ड के जरिए जो है ये इसका एक, एक तरीका निकाला गया और एसबीआई जो है उसको ऑथराइज किया गया कि वहां से बॉन्ड आप खरीदिए और उसके बाद ये पार्टीज को जिसको देना है दीजिए। लेकिन एक पारदर्शी व्यवस्था बनाई गई कि भाई पता होना चाहिए कि ए कंपनी ने, बी कंपनी ने, सी कंपनी ने, बीजेपी, कांग्रेस या किस किस को कितना कितना पैसा दिया। लेकिन अब इसको लेकर जबरदस्त बवाल हो गया। बवाल इसलिए हो गया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब साफ-साफ पूछ लिया है कि भैया ए कंपनी ने बीजेपी को कितना दिया, बी ने कांग्रेस को कितना दिया। अभी तक की जो जानकारी निकल कर आई है वो मैं पहले प्रवेश से लेता हूं। प्रवेश, पहले आप ये बताइए कि जो व्यवस्था थी अब इसको लेकर जो एक डॉक्यूमेंटेशन सुप्रीम कोर्ट में आया है उसके बेसिस पर क्या ये साफ हो पाया है कि किस पार्टी को कितना चंदा अवेल किया उसने?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, दो पीडीएफ फाइल इलेक्शन एसबीआई ने अपने उस पर अपलोड कर दिया है वेबसाइट पे।
ठीक है,
तो उसमें जो पहला पता चलता है कि बीजेपी को 6000 प्लस करोड़ रुपए का चंदा मिला है, मतलब 49 परसेंट की हिस्सेदारी टोटल में से।
चंदा मिला है, ठीक है, ओके,
दूसरे पे आता है तृणमूल कांग्रेस, जिसे 1600 करोड़ से प्लस की फंडिंग मिली है।
हम्म हम्म, ठीक है,
तीसरा है इंडियन नेशनल कांग्रेस 1400 करोड़ के आसपास। फिर बीआरएस है, बीजेडी है 1200 700 करोड़।
अलग अलग
हम्म लेकिन जो मेजर रोल है वो दो दो लोगों का है, बीजेपी और टीएमसी। उसमें भी ह्यूज मार्जिन है, जिसमें 47 परसेंट है एक ही पार्टी का अकेले का।
यानी ये कहा जाए प्रवेश की जो टोटल जो बॉन्ड खरीदे गए हैं उनका 49% या 47% वो सारा बीजेपी के पास गया है।
हाँ। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ओके,
अब देखिए, अब इसके बाद
अब ये बताइए, सबसे पहला जो एक आम जनता भी ये जानना चाहेगी कि ये कंपनी बड़ी-बड़ी कौन है, इन कंपनीज के नाम बता दीजिए पहले।
हाँ। देखिए, जो पहली, जो सबसे पहली कंपनी है जो सबसे ज़्यादा बॉन्ड्स जिसने खरीदे, हाँ देखिए एक हज़ार से रुपए से लेके एक करोड़ तक के बॉन्ड आप खरीद सकते हैं।
हम्म, ठीक है,
तो उसमें जो जो सबसे पहली कंपनी वो है फ्यूचर गेमिंग and hotel services private limited, जिसने 1300 करोड़ से प्लस ज़्यादा, 1300 करोड़ से ज़्यादा पकड़ लीजिए उसने ये खरीदे, बॉन्ड खरीदे।
ठीक है, ठीक, ठीक है, ठीक है, अगला आ जाइए,
जो सेकंड है वो है मेघा इंजीनियरिंग and infrastructure private limited, जिसने 900 प्लस करोड़ के, मतलब 966 करोड़ के उसने बॉन्ड खरीदे।
ठीक है, हम्म,
थर्ड है क्विक सप्लाई चेन जो 410 करोड़ का है। फिर हल्दिया एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड है वो 300 प्लस करोड़ का है।
फिर वेदांता लिमिटेड है वो 370 करोड़ का है, एस्सेल माइनिंग 200 करोड़ की है, मतलब जो टॉप कंपनीज हैं।
मतलब आपका कहना है ये जो कम ये जो कंपनी जो बॉन्ड खरीदे मतलब इतना पैसा इन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज़ को दिया चाहे वो बीजेपी को दिया हो चाहे कांग्रेस को किसी को भी दिया ये दिया यही इसका मतलब
हाँ, किसी को भी दिया हो। अभी हाँ, अभी ये क्लियर नहीं हुआ है। तो आज जो चंद्रचूड़ हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, इन्होंने बोला इससे तो पता ही नहीं चल रहा है। प्रशांत भूषण ने जो एडवोकेट हैं उन्होंने ये मामला उठाया कि इससे तो पता ही नहीं चल रहा है किसने किसको दिया। यूनिक नंबर कोड होता है हर बॉन्ड का, तो वो भी देना चाहिए, वो पीडीएफ फाइल में गायब था।
ठीक है। गोपाल जी जो छः ठीक है।
तो फिर मंडे की तारीख दी गई है, मंडे को सुनवाई है उसमें।
गो, गोपाल जी छः हज़ार के आसपास करोड़ रुपए बीजेपी को मिला तो ये फिर किस आधार पर है? प्रवेश तो कह रहा है कि ये तो पता ही नहीं चला कि किसने किसको कितना दिया।
अभी तक ये जो निकल के सामने आया था कि जो भी इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे गए उनकी जो भी वैल्यू है वो तकरीबन चौदह से पंद्रह हज़ार करोड़ के बिके हैं।
हम्म ओके ओके
और उसमें से इतना परसेंटेज भी एक बड़ी पार्टी को गया है, बीजेपी को गया है, जिसमें से अमाउंट एज्यूम करके निकाला गया कि यह अमाउंट लगभग इतना होगा जो 6000 करोड़ के आसपास बैठ रहा है।
ठीक है। हम्म
अब है क्या, इसी बात को लेकर ही तो सारा बखेड़ा खड़ा हुआ।
ओके।
कि बखेड़ा कैसे खड़ा हुआ कि एक बार कोर्ट में जाके इस बात के लिए सबसे पहले आरटीआई इस पर लगाई गई थी
हम्म
बिल्कुल।
कि जानकारी हासिल करें कि भाई कौन लोग किस पार्टी को कितना चंदा दे रहे हैं।
हम्म
हम्म।
क्योंकि पहले ये होता था कि भाई चंदा दे दिया गया तो भाई फला कंपनी या फला इंडस्ट्री ने आके इस पार्टी को चंदा दे दिया, वो ऑलमोस्ट पता चल जाता था। हुआ क्या, ये जो व्यवस्था इलेक्टोरल बॉन्ड वाली आई वो उसमें एक ये क्लॉज रखा गया या उन लोगों का ध्यान रखा गया जो अपना नाम उजागर नहीं करना चाहते थे, उनको एक विंडो दी गई कि साहब हम इनका नाम उजागर नहीं करेंगे।
अच्छा। नहीं नहीं मुझे एक बात बताइए कि एक कंपनी अगर इतना पैसा दे रही है किसी पार्टी को तो अपना नाम क्यों नहीं उजागर होना चाहती?
वो देखिए, वो खुलेआम गलत कर रही है या नहीं कर रही, इसी बात को लेकर ही तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया कि सरकार के ऊपर जो आरोप लग रहा था वो यही लग रहा था कि इसमें कुछ पर्सन उस बेनिफिट के आधार पर ये लेन देन हो रहा
क्या वो गलत काम कर रही है कोई? ओके।
देखिए
है।
ठीक है।
2017 में 2017 में जैसे ये इस कानून को पेश किया जाता है, मनी इसको फाइनेंस बिल लाते हैं मनी।
ये बताइए ये बॉन्ड कब से शुरू हुए खरीदने?
देखिए 2018 से,
18 से
ठीक है।
देखिए 2000
18 से लेकर कब तक का डाटा सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया?
देखिए ये अट- बीच का बीच का अभी देखिए ऐसा आरोप भी लग रहा है कि बीच के जो चार इलेक्शन से पहले के जो चार मंथ थे, हाँ उसका डाटा भी नहीं आया है।
अक्टूबर से 2000
ओके।
हाँ, और 2019 से अप्रैल से लेके 2018 अप्रैल से लेके उसके बाद के डाटा है, लेकिन पहले के थ्री मंथ मैं आपको मैं एक सेकंड, एक एक सेकंड मैं आपको प्रॉपर देखिए दो एस बी आई ने इलेक्ट्रल बॉन्ड के जो डाटा सौंपे ना उसमें अप्रैल 2019 जनवरी 2024 के बीच का है।
नहीं नहीं स्पेसिफिक बताइए 2018 आप बताइए जब तक मैं एक लाइन और पढ़ देता हूँ जो इसमें एक खबर है।
इस लिस्ट में मार्च 2018 से मार्च 2019 का डाटा नहीं है।
ठीक है कब से कब तक का अभी भी क्लियर नहीं हो रहा मुझे।
देखिए अप्रैल 2019 से जनवरी 2024 में 2024 तक का है, अभी तक है।
2000 क्योंकि जनवरी में जनवरी में ही सुप्रीम कोर्ट ने इस इलेक्टोरल बॉन्ड पर बैन लगा दिया था।
बिल्कुल।
बैन इसलिए लगा दिया था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास लगातार शिकायतें जा रही थी कि इलेक्टोरल बॉन्ड का बेजा इस्तेमाल हो रहा है।
उस पर भी बात करेंगे। मैं एक लाइन पढ़ देता हूँ। चुनावी बॉन्ड के ज़रिए राजनीतिक दलों को चंदा देने वाली टॉप जो तीस कंपनियाँ हैं, फर्मों में से करीब आधी फर्में कभी ना कभी सीबीआई के रडार पर है, ईडी के रडार पर है, आयकर विभाग के रडार पर है। और ये भी आरोप लगा रही है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की जिसने पैसा नहीं दिया रेड करा दी गई।
हाँ।
देखिए हाँ देखिए एक एक दो मैं जब ट्वीट्स पढ़ रहा था, मैं खुद भी जब खबर क्रॉस चेक कर रहा था कि ये सही है या गलत, तो उसमें से जो पहला केस ही निकला था, मतलब जो आया था फ्यूचर फ्यूचर गेमिंग and hotel services को 400 करोड़ की ईडी संपत्ति ने अटैच की थी कि इनके पास 400 करोड़ की अवैध संपत्ति है।
सच है आरोप? ठीक है। ये कब अटैच की थी?
हाँ 2 अप्रैल 2022 7 अप्रैल को कंपनी ने 100 करोड़ के इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदे और चंदा दिया।
ओके।
मतलब समझ रहे हैं, सिर्फ़ ऑन रिकॉर्ड है।
नहीं, ऑन रिकॉर्ड है सारी चीज़। ओके।
आप अभी गूगल करेंगे तो आप आप गूगल करेंगे तो अभी आपको मिल जाएगा कि कितने तारीख को रेड हुई और ये जो सात अप्रैल वाला डाटा है वो तो वेबसाइट पे अपलोड ही कर दिया गया है।
अपलोड ही किया गया।
हाँ फिर एक जो बताया जा रहा है मेघा इंजीनियरिंग का जो आरोप लगाया जा रहा था, ट्वीट बहुत लोगों ने किया है कि मेघा इंजीनियरिंग को करोड़ों करोड़ों का चंदा दिया उन्होंने अप्रैल 2023 में। मई 2023 में उनको 1400-400 करोड़ का प्रोजेक्ट मिला। मतलब ये लोगों के आरोप है, इसको लोग इसी से जोड़ रहे हैं,
मतलब चंदा धंधा या चंदा ये करा जाए रेड।
बेसिकली इसीलिए ही ये सारी बातें उठी हैं
इसको इसी से जोड़ रहे हैं।
हम्म।
कि कहीं ना कहीं इस चंदे की आड़ में धंधे का खेल है।
चलिए, मैं वित्त मंत्री जी जो हमारी है सीतारमन जी, उन्होंने कहा है चुनावी चंदा देने वाली कंपनियों का रेड से कनेक्शन। इस पर वित्त मंत्री ने बोला है ये कोरी कल्पनाएँ हैं। मतलब उनका साफ साफ कहना है सरकार का कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है, रेड अपनी जगह है, चंदा देना अपनी जगह है। लेकिन जब लेकिन कई लोगों ने ट्वीट किया है, कई लोगों ने तमाम बातें कही हैं। एक और मैं पढ़ता हूं, इलेक्, इलेक्टोरल बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को फटकार लगाई और बॉन्ड नंबरों का भी खुलासा किया जाए, स्टेट बैंक को सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट निर्देश दिया गया। एक और है, डोनर्स और चंदा हासिल करने वालों की संख्या में इतना अंतर क्यों? ये सवाल उठाया कांग्रेस ने। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। डोनर्स जो है और चंदा हासिल करने वालों की संख्या में इतना अंतर क्यों? मतलब
इसलिए वो से, जो अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बात की कि एक पार्टी को 6000 करोड़ मिल रहे हैं, दूसरी पार्टी को 1600 करोड़ मिल रहे हैं, तो इसका मतलब ये जो गैप है, ये जो मार्जिन है, ये इतना अनबैलेंस क्यों है?
हम्म।
इस ये इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में जो बात गई उसके बाद ही ये सारी सवा, सवाल सामने आने लगे कि इसका मतलब इलेक्टोरल बॉन्ड का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं हो रहा है, उसका बेजा इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसा कि अभी सीतारमण, वित्त मंत्री सीतारमण ने जो कहा है, वो लगातार जो आरोप लग रहे हैं सरकार के ऊपर, उसके अगेंस्ट में जाके उन्होंने ये बात कही है कि रेड को सीधे आप चंदे से मत जोड़िए।
चलिए एक चीज़ मैं और आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बताने जा रहा हूँ, फ्यूचर गेमिंग कंपनी का आखिर मालिक कौन है? लॉटरी किंग
बिल्कुल।
हाँ
लॉटरी
कहा जाता है, होटल सर्विसेज में भी है, और मार्टिन इनका नाम है जो इसके मालिक है। मार्टिन ने शुरुआती दिनों में म्यांमार में मजदूरी करने वाले परिवार का पालन पोषण किया। उसके बाद वो भारत आए, लॉटरी का व्यवसाय शुरू किया। उसके बाद 1988 में कोयम्बटूर में मार्टिन लॉटरी एजेंसीज लिमिटेड की स्थापना की। और जो सैंटियागो मार्टिन जिनका नाम है
सैंटियागो।
सेंटियागो मार्टिन
मार्टिन, उन्होंने ही सबसे ज्यादा चंदा दिया, यानी करीब 1300 करोड़ का।
और इनके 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 जो आरोप लग रहा है कि सेंटियागो मार्टिन के जो बड़े बेटे हैं चार्ल्स जोस ने 2015 में भाजपा ज्वाइन की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कि कंपनी 10 साल में ईडी डिपार्टमेंट के रडार पर है, 10 साल से ईडी और दिसंबर 2021 में ईडी की कंपनी ने सोलह उन्नीस करोड़ की प्रॉपर्टी अटैच की थी। 2019 ने आईटी ने मार्टिन के देश भर में 17 ठिकानों पर छापामारा की थी।
बेसिक।
फिर कंपनी के खिलाफ लॉटरी रेगुलेशन एक्ट 1998 के तहत, आईपीसी के तहत कई मामले दर्ज हुए। मतलब एक तरह एक तरफ ईडी ने खुद ट्वीट किया, ये सब बहुत ट्वीट किए हैं।
अच्छा मुझे नहीं नहीं मुझे एक चीज बताइए सर, ये इसमें तो ये तो बट बट ऑब्वियस बात है ना, जिसकी पार्टी की सरकार होती है चंदा उसी को सबसे ज्यादा मिलता है।
ये ईडी के हाँ, बिल्कुल ये ये हमेशा से रहा है कि पहले जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी
होता ही है।
पहले बिल्कुल बिल्कुल सही थे,
तो कांग्रेस कांग्रेस को ज़्यादा चंदा मिलता था, बाकी पार्टियों को मतलब
ज़्यादा मिलता था।
हम्म
उसके मुकाबले कम चंदा मिलता था। लेकिन अब पिछले कुछ सालों में ये डिफरेंस काफ़ी बढ़ गया है।
हम्म हम्म।
उस वजह से जो इरेगुलरिटीज पैदा हो रही हैं।
नहीं लेकिन एक बात बताइए, डिफरेंस तो पहले तो व्यवस्था ये थी कि चंदे के बारे में पता ही नहीं होता था, अब कम से कम ये तो है कि ये तो पता लग गया इस पार्टी को इतना आ गया।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं था। पहले चंदे के बारे में पता चलता था, पहले ये व्यवस्था थी,
हम्म। लेकिन वो तो सब कुछ पॉलिटिकल पार्टीज के हाथ में रहता था ना उस समय।
पॉलिटिकल पार्टीज के हाथ में होता था, सबको पता होता था कि भाई चिराग ने प्रवेश को चंदा दिया है, ये पता होता था और ये गोपाल शुक्ला को पता है।
हम्म हम्म
लेकिन अब जो व्यवस्था जो 2017 में अरुण जेटली साहब लेके आए थे, उस व्यवस्था में ये
हम्म
अब चिराग जी
इंश्योर किया गया था कि किसी भी सूरत में हम उन लोगों का नाम नहीं बताएंगे जो लोग अपना नाम नहीं
हम्म। लेकिन लेकिन
देखिए देखिए इसमें इसमें
बताना चाहते हैं।
एक चीज और भी है, एक चीज और भी है, मुझे एक चीज बताइए, मुझे समझ नहीं आ रही ये चीज।
इसमें एक इसमें इसमें एक चीज,
अगर मान लीजिए मैंने किसी पार्टी को चंदा देना है तो मुझे बॉन्ड खरीदने की क्या जरूरत है?
हाँ
मैं चुपचाप जाऊंगा, कैश पकड़ा दूंगा।
नहीं नहीं चिराग जी, पैसा पैसा
नहीं जी, ये व्यवस्था ये व्यवस्था ही की गई थी कि अब कैश का लेन देन नहीं होगा।
नहीं नहीं, अरे सर दो नंबर का मतलब क्या होता है फिर? यही तो होता है दो नंबर का।
टैक्स टैक्स
ये ये
ये तो ये तो वही चीज है जो ऑन रिकॉर्ड है।
अरे आप चिराग जी चिराग जी नहीं समझ, टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा ना आपको, आपको टैक्स बेनिफिट भी मिल रहा है।
चिराग जी अब हाँ,
और अरे सुनिए सुनिए, मुझे एक चीज, मुझे मुझे, मुझ,
नहीं नहीं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक कंपनी ने एक हजार करोड़ दे दिए, एक हजार करोड़ दे दिए और एक हजार करोड़ कैश दे दिए, फॉर एग्जांपल अगर उसको देना है उसकी
यार देने को देने के देने के लिए इनलीगल पैसा तो कितना भी दे दो, लेकिन आप जब पार्टी
वही ना।
और अभी भी दिया ही जा रहा होगा।
फंड से जब आप पार्टी फंड से खर्चा करते हो तो आपको दिखाना पड़ेगा नहीं पैसा कहाँ से आया,
हाँ,
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो पैसा कहाँ से दिखाओगे? कोई भी पार्टी हो, कितनी सब पार्टियों को मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पार्टी को मिल रहा है, किसी को कम किसी को ज्यादा।
अरे सर ये बेकार, मेरी बात सुनो एक मिनट, 500 करोड़ रुपए एक पार्टी का खर्च हो इलेक्शन में, ये इसका हिसाब जो है वो 500 करोड़ का जो ऑन रिकॉर्ड होगा उसका देगी, जो 500 इलीगली खर्च हुआ उसका हिसाब भी तो उसी में जोड़ के दे देगी।
लेकिन लेकिन हाँ
आप सोचिए 500 करोड़ अगर खर्च हो रहा है, आपको आपने बता दिया सौ रुपए का ये ये किराया है, इसका खर्चा इतना इतना, ठीक है जी। इलीगली तो हमेशा ही तो बहुत बट ऑब्वियस है, सब हर खर्चा थोड़ी आप दिखा सकते हो।
देखिए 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 देखिए, बड़ी वेग वेग सी बात है, लेकिन इसको ऐसे समझिए, इसको चिराग ऐसे
अरे ये तो आप बहुत वैसी बात कर रहे हो अभी। हाँ मतलब ये इसको अगर आपको कोई दस रुपया देके चला जाएगा कैसे पता चलेगा? लेकिन जो पैसा Electoral Bond, अभी हम बात कर रहे हैं Electoral Bond की, Electoral Bond मतलब क्या, जो पैसा दिया गया है उसकी सिंपल चीज थी।
नहीं नहीं नहीं, ओके।
सुप्रीम कोर्ट ने बोला भाई जानकारी दो कि
इसकी इसकी ट्रांसपेरेंसी करो।
लेकिन ये सर एक अजीब सी व्यवस्था नहीं है कि इतनी बड़ा व्यवस्था चेंज लाए एक पारदर्शिता इस सिस्टम को बनाने के लिए, और यही नहीं पता जी किसने किसको कितना दिया।
ट्रांसपेरेंसी करो।
ये तो बेसिक क्वेश्चन है तो।
यही तो यही तो उसका कैच था और यही Electoral Bond की पहली शर्त रखी गई थी कि अगर कोई आदमी
हाँ हाँ। हम्म हम्म
हम्म।
जो चंदा दे रहा है किसी पार्टी को, वो अपना नाम नहीं बताना चाहता,
हाँ।
हम्म
वो पब्लिक डोमेन में अपना नाम नहीं लाना चाहता, इसीलिए उसका एक सीक्रेट कोड रखा गया।
हम्म। नहीं, क्यों पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं आना चाह रहे?
वो नहीं लाना, हो सकता है कई कंपनियाँ किसी भी वजह से अपना नाम नहीं लाना चाहती है, इस वो नहीं सामने आना चाहती कि मैं इसके पीछे किसी भी तरह से इस पर्टिकुलर पार्टी के पीछे हूँ।
देखो ऐसा भी, ऐसा, ऐसा, ऐसा भी बहुत बार नहीं नहीं, इसका, इसका एक और, इसका एक और चीज़ है, दोनों तरफ से देखा जा सकता है। जैसे कहा जा सकता है कि समझे मेरी कंपनी है, मुझे देना है किसी किसी पार्टी को, लेकिन मुझे लीडिंग पार्टी को नहीं देना है, किसी और को देना है, लेकिन मेरे बारे में पता चल जाएगा तो क्या पता वो पार्टी मेरे पे एक्शन, मेरे पे कुछ एक्शन हो जाए। तो वो एक ट्रांसपेरेंसी, इनका ऐसा कहना था कि इससे किसी पार्टी को हार्म नहीं पहुंचेगा, जिसको जिसको देना है उसकी, उसकी पहचान गुप्त रहेगी।
देते जाओ बस,
तो मतलब क्या होगा, जो डोनर, जो देने वाला होगा उसको कोई नुकसान नहीं।
वो डरेगा नहीं।
हाँ कि भाई मुझे डरने की कल को मैं आई एन सी को दूँ, मैं बीजेपी को दूँ, मैं तृणमूल कांग्रेस को दूँ, लेकिन इनडायरेक्ट बेनिफिट किसको हो रहा था? इनडायरेक्ट बेनिफिट सब पॉलिटिकल पार्टी को हो रहा है, सब सभी को हो रहा है कि यार पता ही नहीं कौन दे रहा है कौन ले रहा है, ऐसी कैसी व्यवस्था ही है भारत में। कोर्ट ने भी कहा कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है यार, ये तो पता होना चाहिए कि कौन किसको पैसा दे रहा है। ऐसे में तो कितने कितने अमाउंट है।
अब इसमें जो एलिगेशन
अब इसमें एक और चीज़ होनी चाहिए।
अब जो पैसा दे रहा है वो तो भाई अपनी धाक जमाएगा ही, पैसा दिया है।
नहीं, देखिए इसमें जो बात और जो बवाल खड़ा हो रहा है और जो एलिगेशंस लग रहे हैं वो इस बात पर अब आ रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में अब डिस्कशन पे आ रहा है कि इस पूरी कवायद के पीछे कई शेल कंपनियाँ हैं
क्यों जी, ये भी एक, एक तो ये बेसिक चीज है तो।
हम्म।
और उन, हाँ ये अब ऑन रिकॉर्ड है कि इसके पीछे कई शेल कंपनियाँ हो सकती हैं और उन शेल कंपनियों के पीछे जो उसके ब्रेन है वो हो सकता है कोई विदेशी हो, जबकि विदेशी पैसा
पक्का ऐसा है? ओके।
अब देखिए, अब देखिए, अब देखिए, अब देखिए, मैंने
लाना हमारे यहाँ इलीगल है किसी भी सूरत में।
इस तरह
इस तरीके से,
अभी अभी चिराग जी,
से लाना।
इस तरीके से लाना
मैंने जो बात कही थी मेघा इंफ्रा इंजीनियरिंग वाली, वो बात, वो बात पब्लिक डोमेन में खुद जयराम रमेश ने कहा। जयराम रमेश ने कहा कि मेघा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रा ने 800 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। अप्रैल 2000 में कंपनी को 1400 करोड़ डोनेट किए। इसके ठीक एक महीने बाद कंपनी को 1400 करोड़ रुपए का Thane Borivali twin tunnel project मिल गया। मतलब ये, ये खुद विपक्ष, हाँ ये विप,
क्विड प्रो, इसको कहते हैं क्विड प्रो।
तो क्या ये तमाम आरोप सही हैं जो लगा रही है विपक्ष, यानी कि चंदा दो धंधा लो, या फिर ये कहा जाए कि भैया चंदा ईडी की रेड मत करो, चंदा ले लो।
हाँ ये
और आखिर नाम बताने में दिक्कत क्या है भाई, आप फलाने को दे रहे हो, दे, बता दो नाम अपना। अगर आप दाल में कुछ काला होगा तभी तो आप झूठ बोलोगे, नहीं तो आप बोलोगे लो जी ये दिया इसने दिया है, ए ने दिया, बी ने दिया, सी ने दिया, क्या दिक्कत है।
हम्म।
तो ऐसे में कई सवाल तो ज़रूर खड़े हो रहे हैं। इस पर हम पूरी सीरीज बनाएंगे। हमने तीनों ने डिसाइड किया है कि अगले हफ्ते यानी मंडे से लेकर फ्राइडे तक इस पूरे जो हमने ये बॉन्ड जिसको कहा जाता है, ये कहीं ऐसा तो नहीं ये जेम्स बॉन्ड हो, कुछ और कहानी हो, तो हम इसकी पूरी कहानी आपको, है ना,
इस पर मीम बन रहा है।
चंद चंदे का धंधा बताएंगे हम।
चंदे का धंधा और जेम्स बॉन्ड और क्या क्या बताया था।
और इसके इसके पीछे जो कुछ भी पूरी कहानी है, जो पूरा सच है, हम उसको ला, लाएंगे आपके सामने।
चलिए ये वीडियो कैसे लगी जरूर बताइएगा।
धन्यवाद।